आप सभी इस वक्त बात करेंगे दोस्तों यहाँ पर IRCTC के बारे में। इस स्टॉक में एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज आ चुकी है जिसका असर दोस्तों स्टॉक के प्राइस पर आपको होते हुए नजर आएगा और रेलवे मिनिस्ट्री तरफ से दोस्तों ये न्यूज है, तो अंडरस्टैंडिंग करना जरूर रहेगा, क्योंकि आपको बता दूं जिनके पास भी यहाँ पर क्वांटिटी अवेलेबल हो IRCTC की या खरीदना चाहते हैं वो जरूर दोस्तों अंडरस्टैंडिंग कर कर ही डिसीजन लेना। मुझे तो लगता है कि स्टॉक पर आपकी कड़ी नज़र रहनी चाहिए, क्योंकि देखिए यहाँ पर स्टॉक में बहुत सी एक्टिविटी अभी होते हुए नजर आ रही है। तो चलिए देख लेते हैं क्या होने वाला है स्टॉक में और क्या खास चीज़ें दोस्तों उसके बारे में। जैसे कि स्टॉक के परफॉर्मेंस की बात करें तो यहाँ पर देखिए आठ सौ बाईस रुपये पर स्टॉक ट्रेड कर रहा है और पिछले पाँच दिनों की बात करें तो एक लिमिट जो है स्टॉक की यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा 800 और 900 के बीच में यहाँ पर परफॉर्मेंस करते हुए नजर आ रहा है और इसका फिफ्टी हाई बारह सौ रुपये का है दोस्तों। उसके बाद देखिए करेक्शन सात से आठ परसेंट का अभी भी कंटिन्यू स्टॉक दिखा रहा है। ये तो बात होगी स्टॉक के परफॉर्मेंस की। अब यहाँ पर हम बात कर लेते हैं दोस्तों वॉल्यूम के बारे में। इसमें वॉल्यूम देखना जरूरी है क्योंकि स्टॉक में एक्टिविटी कैसे हो रही है वो हमें समझ में आ जाएगा। यहाँ पर देखना इसमें 47% के करीब की दोस्तों परसेंटेज वाइज वॉल्यूम की ग्रोथ देखने को मिलती है और कंपनी में यही तो अच्छी बात है कि वॉल्यूम तेज है दोस्तों और इसमें निवेशक इंटरेस्ट ज़्यादा दिखा रहे हैं क्योंकि उन्हें पता है कि आने वाले समय में ये स्टॉक धमाके जरूर करने वाला है। क्योंकि देखिए ट्रांसपोर्ट का मीडियम कोई है क्या इंडिया में सबसे अच्छी तरीके चलता हो बोलकर, और वो भी पब्लिक के फायदे का हो, तो दोस्तों नहीं है। खाली यहाँ पर रेलवे डिपार्टमेंट ही इतना अच्छा है, यहाँ पर गुड्स की बात हो ट्रांसपोर्ट करने के लिए या यहाँ पर ह्यूमन बीइंग की बात हो, सभी के लिए अवेलेबल यहाँ पर सबसे अच्छा मीडियम यही है। अब देखिए रेलवे मिनिस्ट्री तरफ से क्या बात है दोस्तों डिस्कस की है, यहाँ पर मैं बताना चाहूँगा। IRCTC railway ministry discussing new revenue share model where interest of the minority share holder will be the protect source. अब देखिए इस आर्टिकल में बहुत सी चीज़ें कही गई, बट मैं आपको इंपॉर्टेंट बात बताना चाहूँगा कि रेलवे मिनिस्ट्री ने जो बात की थी दोस्तों कि वो टिकट में के जो फीस थी उसमें से फ़ायदा लेने के लिए 50% के बारे में हमने जो पिछली बार न्यूज़ कवर की थी और आपने देखा भी होगा, वो न्यूज़ के बाद दोस्तों ये न्यूज़ किस लिए है कि यहाँ पर वो रेवेन्यू के शेयर लेने से रिलेटेड यहाँ पर वो सोच रहे हैं। और आपको बताना चाहूँगा जो छोटे निवेशक होते हैं, माइनॉरिटी छोटे, उनका यहाँ पर जो उनका जो आपको बताना चाहूँगा बेनिफिट सोच में रखकर क्या करना चाहेंगे वो डिसीजन लेंगे। और याद रखना कि यहाँ पर वो लेने के तैयारी में है कि कंपनी तरफ से कुछ ना कुछ रेवेन्यू का सोर्स यहाँ पर निकाला जाए बोलकर यहाँ पर ये डिटेल आ रही है दोस्तों। और ये सबसे खतरनाक बात क्या है कि कंपनी को जो प्रॉफिट होता है उसमें से कोई ना कोई हिस्सा यहाँ पर हमें देना पड़ेगा इस कंपनी को, IRCTC को, इसलिए थोड़ा पैनिक सिचुएशन, दूसरी कोई बात नहीं है। आपको यहाँ पर यही बताना चाहूँगा।
यहाँ पर दोस्तों हमें आने वाले कुछ समय में जरूर इससे रिलेटेड और एक लेटेस्ट अपडेट आ जाएगा और उसमें पता भी चलेगा कि कितना यहाँ पर परसेंटेज रखना चाहते हैं वो रेवेन्यू के बारे में जो यहाँ पर शेयर लेना चाहते हैं। यहाँ पर रेलवे मिनिस्ट्री सब कुछ अपडेट और कर देंगे। ये दोस्तों सोर्स से इंफॉर्मेशन आ रही है, पूरी तरीके से और भी अपडेट आया नहीं है। जरूर दोस्तों अंडरस्टैंडिंग करना और इस पर कड़ी नजर रखना। Thank you so much.